नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Crop Advisor में। आज मैं आपको बताता हूँ सरसों में स्टेम रोट और वाइट रस्ट दोनों के बारे में। वाइट रस्ट सरसों में एल्बुगो कैंडिडा नामक फंगस के द्वारा फैलता है। ये देखिए, थोड़ा बहुत इसमें होगा। वाइट रस्ट के लक्षण आपको दिखा देते हैं। पत्तों पर भी ये पहले दिखाई देता है और <clears throat> सफ़ेद सफ़ेद चूर्ण सा पत्तों पर दिखाई देता है। तो उसके बाद नंबर आता है इसका स्टेम रोट का। स्टेम रोट तना गलन इसको बोलते हैं। ये देखिए, ये देखो स्टेम रोट, ये देखिए स्टेम रोट, ये ये यहाँ से गल गया है। ये स्केलोटोनिया नामक फंगस से ये फैलता है। ये देखिए स्केलोटोनिया फंगस के द्वारा ये फैलता है। और स्टेम रोट स्केलोटोनिया फंगस के द्वारा फैलता है। इसके जो लक्षण है, ये सूख जाता है यहाँ से। देखिए ये, ये देखो, ये भी स्टेम रोट ही है। ये देखिए, ये देखिए, ये यहाँ से सूख गया है। ये देखिए, ये देखिए, यहाँ से सूख जाता है। इसके उपाय जो हैं, इसके जो उपाय हैं, इसमें अपने अडामा की आती है कस्टोडिया, जिसमें अजोक्सिस्ट्रोबिन ग्यारह परसेंट प्लस टेबुकोनाजोल अठारह पॉइंट तीन परसेंट होता है, उसकी स्प्रे कर सकते हैं। उसकी मात्रा आप ले सकते हैं लगभग वो जाएगा पैंतीस एम एल पर डोल की के हिसाब से, पर टंकी के हिसाब से आप कर सकते हैं। और ये दोनों रोगों को Control कर लेगा, वाइट रस्ट और स्टेम रोट दोनों को ही। और उसके बाद अपने देखते हैं एक, एक आता है M star top Syngenta company का, वो भी आप कर सकते हैं। उसमें अजोक्सिस्ट्रोबिन, अजोक्सिस्ट्रोबिन अठारह पॉइंट दो परसेंट और डाइफेनोकोनाजोल, डाइफन, डाइफेनोकोनाजोल उसमें रहती है ग्यारह पॉइंट चार परसेंट। ये दोनों, ये इनमें दोनों में से एक आप इसमें कर सकते हैं। जो सही इसका समय है वो प्री में ही करें, क्योंकि रोग आने के बाद तो फिर नुकसान हो ही जाता है। अब इसका समय अब भी करें तो मतलब जब सरसों पूरे फ्लावरिंग पे हो, इसमें फूल उठाने लगे, तब ये स्प्रे कर सक, करें तो फ़ायदा है। नहीं तो इस टाइम तो मैच्योरिटी के टाइम तो <clears throat> maturity के टाइम तो ये रोग आ ही जाता है, तब करने का कोई फ़ायदा नहीं है, तब तो नुकसान हो जाता है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे कि जो कोई मेरी वीडियो है वो आपके पास पहुंच पाए। धन्यवाद जी।